प्यारे बच्चों जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन कक्षा चार के पाठ दो, छोटे कान, बड़े कान पढ़ेंगे। बच्चों, पाँच ज्ञानेंद्रियाँ यानी कि सेंस ऑर्गन में कान, आँख, नाक, जीभ तथा त्वचा है। कान द्वारा हम विभिन्न प्रकार के ध्वनि यानी आवाज़ों को सुन पाते हैं। हम मनुष्य के कान एक जैसे होते हैं, परंतु हम देखते हैं कि जो जंतु होते हैं, जानवर होते हैं, उनके कान अलग-अलग प्रकार के होते हैं। कोई लंबा, कोई बड़ा, कोई छोटा। तो चलिए आज हम इस पाठ में जंतुओं के विभिन्न प्रकार के कान के बारे में जानेंगे। हम अपने परिवेश में बहुत सारे जानवरों को देखते हैं। इनमें से कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिनके कान बाहर से दिखाई देते हैं। वहीं कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिनके कान बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। पृष्ठ संख्या छः पर कुछ जानवरों के नाम दिए गए हैं और एक सारणी दी गई है। आपको इन जानवरों में से अलग करना है ऐसे जानवरों को जिनके कान बाहर से दिखाई देते हैं, और एक सारणी में आपको लिखना है जानवर जिनके कान बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। तो चलिए हम इस सारणी को पूरा करते हैं। पहला है हिरन। तो हिरन के कान आप देख सकते हैं। हिरन के कान छोटे-छोटे दोनों ओर, सर के दोनों ओर बिल्कुल पत्ते की तरह होते हैं। दूसरा जानवर का नाम लिखा है मेढक। तो बच्चों आप बता सकते हैं मेढक किसमें आएगा? हाँ, मेढक के कान दिखाई नहीं देते हैं, तो इसे हम दूसरे सारणी में डालेंगे। मछली, मछली के भी कान दिखाई नहीं देते हैं। चींटी, चींटी के भी कान दिखाई नहीं देते हैं। फिर आता है कौवा। कौवा के कान बाहर दिखाई देते हैं? नहीं, तो हम इसको किसमें लिखेंगे? कौवा को भी हम लिखेंगे कान जिनके बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। आ जाइए हम अगले जानवर पर, ये है चीता। तो चीता के कान आप बाहर देख सकते हैं। इसी प्रकार चिड़िया, जितने भी चिड़िया हैं आप उनके कान बाहर से नहीं देख सकते हैं। भैंस, भैंस के कान हम बाहर से देख सकते हैं। सांप, सांप के भी कान नहीं होते हैं। इसके बाद है छिपकली, छिपकली के भी कान हमें दिखाई नहीं देते हैं। सुअर, सुअर के कान हमें दिखाई देते हैं। बत्तख, बत्तख के भी कान हमें दिखाई नहीं देते। जिराफ, इसके कान हमें दिखाई देते हैं। हाथी, अरे इसके तो बड़े-बड़े कान दिखाई देते हैं। बिल्ली, बिल्ली के भी हमें कान दिखाई देते हैं।
बच्चों, जिन जानवरों के कान बाहर से दिखाई देते हैं वे भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जैसे हाथी, हाथी के कान बड़े-बड़े सूप के जैसे होते हैं। चूहे के कान बिल्कुल छोटे-छोटे होते हैं। खरगोश के कान सर के ऊपर लंबे होते हैं। हिरन के जो कान होते हैं वे पत्तों की तरह दिखाई देते हैं। कुत्ते के कान आप जब देखेंगे तो वे झुके हुए भी नजर आते हैं और किसी-किसी नस्ल में आप छोटे-छोटे दोनों ओर उठे हुए भी देख सकते हैं। जिराफ के कान भी सर के दोनों ओर पत्तों के आकार के दिखते हैं। गाय और भैंस के कान भी यदि आप देखते होंगे तो ये भी सर के दोनों ओर पत्तों के आकार के ही नजर आते हैं। बच्चों, पृष्ठ संख्या सात पर एक मज़ेदार गतिविधि दी हुई है। इसमें एक और जानवर के चित्र बने हुए हैं और इस चित्र में उनके कान बने हुए नहीं हैं। दूसरी ओर दूसरे सारणी में आप देखिए कि जानवरों के कान हैं, तो आपको ये मिलान करना है सही जानवरों के साथ, इनके कान को सही जानवरों के साथ मिलान करना है। तो चलिए हम इसे करते हैं।
तो इधर आप देख सकते हैं कि जानवरों के चित्र बने हुए हैं। ये है भैंस, हिरन, गिलहरी, हाथी, कुत्ता और जिराफ। और इस ओर जानवरों के कान बने हुए हैं। हमें क्या करना है, सही कान को उनके जानवरों से मिलान करना है। तो ये रहा हमारा भैंस का कान, है ना, ये वाला है हमारा भैंस का कान, बिल्कुल सर के दोनों ओर पत्तों की तरह होते हैं। इसी तरह ये है हमारा हिरन का कान। हिरन का कान छोटे-छोटे पत्तों की तरह होते हैं। गिलहरी के कान सर के ऊपर उठे हुए होते हैं। इसी तरह हाथी के कान लंबे लंबे सूप के जैसे, आप कह सकते हैं कि पंखों के जैसे भी होते हैं। और फिर आप देख सकते हैं कुत्ते के कान, ये छोटे-छोटे होते हैं, उठे हुए सर के दोनों ओर। और ये रहा हमारा जिराफ का कान। जिराफ का कान भी पत्तों की तरह होता है। तो आप भी बच्चों अपने पाठ्य पुस्तक पर इन कानों का मिलान करेंगे।
इस तरह अभी हमने ऐसे जानवरों के बारे में जाना जिनके कान बाहर से दिखाई देते हैं। बच्चों, जिन जानवरों के कान बाहर से दिखाई नहीं देते, क्या लगता है आपको उनके भी कान होते हैं या नहीं? देखिए, पृष्ठ संख्या आठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। इन जानवरों के कान दिखाई दे रहे हैं? कौवा, मुर्गा, बत्तख, गिरगिट? नहीं ना, इन जानवरों के कान बाहर से दिखाई नहीं दे रहे हैं।
बच्चों, पक्षियों के कान बाहर से दिखाई नहीं देते, पर इनके सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद होते हैं जो इनके कान हैं और पंखों से ढके होने के कारण ये दिखाई नहीं देते हैं। इसी प्रकार हम गिरगिट, छिपकली, मगरमच्छ को देखेंगे तो इनके भी बाहरी कान दिखाई नहीं देते, लेकिन अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि इनके कान वाले जो जगह है वो सर के दोनों ओर वहाँ छोटे-छोटे होल या छेद जैसा बना होता है। इस प्रकार बच्चों, अभी हमने दो प्रकार के जानवरों के बारे में जाना। पहला, जिनके कान बाहर से दिखाई देते हैं यानी जिनके एक्सटर्नल ईयर होते हैं, और दूसरा जिनके कान तो होते हैं लेकिन वे बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। तो इन दोनों प्रकार के जानवरों की सूची आपको तैयार करनी है। ये अब आपके लिए एक प्रश्न है। ऐसे जानवरों के नाम लिखे जिनके कान पंखे के जैसे हो। क्या होगा इसका उत्तर? इसका सही उत्तर होगा हाथी। अच्छा, दूसरा है ऐसा जानवर का नाम बताइए जिसके सिर के ऊपर कान हो, उनके कान सिर के ऊपर। तो हमारा यहाँ क्या उत्तर होगा? रैबिट यानी खरगोश। तीसरा है कि पत्ते की तरह दिखने वाला कान किस जानवर का होता है? तो यहाँ आप लिख सकते हैं हिरन। सिर के दोनों तरफ कान हो तो यहाँ हम लिख सकते हैं भैंस। इस वीडियो में हमने जाना कुछ ऐसे जानवर होते हैं जिनके कान बाहर से दिखाई देते हैं और कुछ ऐसे जानवर होते हैं जिनके कान बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। अगली वीडियो में हम जानेंगे कुछ ऐसे जानवरों के बारे में जिनके खाल पर बाल होते हैं और कुछ ऐसे जानवर जिनके खाल पर बाल नहीं होते हैं। साथ ही हम चर्चा करेंगे अंडे देने वाले जानवरों के बारे में और ऐसे जानवर जो सीधे बच्चे को जन्म देते हैं। बच्चों, आपके लिए एक परियोजना कार्य है। आपको एक चार्ट पेपर लेना है और उस पर पांच ऐसे जानवरों के चित्र बनाने हैं जिनके कान आप बाहर से देख सकते हैं और ऐसे पांच जानवरों के चित्र बनाने हैं जिनके कान बाहर से दिखाई नहीं देते हैं। या तो इस परियोजना कार्य को आप आ, किसी पुराने अखबार या किताब से उनके चित्र को भी काट कर लगा सकते हैं। तो आशा है आप ये परियोजना कार्य जरूर करेंगे। धन्यवाद।